Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज आइए आप सभी को सुनाती हूँ एक नया अनुभव सिद्ध मंगलम स्तोत्रम के बारे में कि कैसे सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का पाठ करने से एक डिवोटी के लाइफ में हुआ चमत्कार। ये अनुभव आप सभी के साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगी, पर इससे पहले मुझे करनी है आप सभी से कुछ इम्पॉर्टेंट बातें, और ये बात बहुत सीरियस है, please don't skip the video, ठीक है? मैं थोड़ी बहुत नाराज़ हूँ आप सभी से। बात यह है कि मैंने सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का वीडियो अपलोड फर्स्ट किया 25 दिसंबर 2023 को, जहां मैंने बहुत सरलता से विधि बताया है। ये बात मैं बहुत बार वीडियो में बता चुकी हूँ। फिर मैंने नोटिस किया कि आ, मतलब साई डिवोटीज़ जो हैं उन्हें कुछ प्रॉब्लम्स है, कुछ कन्फ्यूजन्स है ओवर द टाइम. मेरे व्हाट्सएप में, इंस्टा में कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर रहे, सवाल पूछ रहे हैं। तो मैंने जब ये ऑब्ज़र्व किया तो मैंने सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का डूज एंड डोंट्स वाला वीडियो बनाया, जहाँ पे आप सभी के जो सवाल थे 14 प्राइम क्वेश्चन, मैंने वो आंसर किया है। पर मैंने ये नोटिस किया कि जिस दिन मैंने सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का डूज एंड डोंट्स वाला वीडियो अपलोड किया, जहाँ में मैंने 14 क्वेश्चन का आंसर किया है, जहाँ पे सबसे सबसे पहला क्वेश्चन था कि सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का बुक कहाँ मिलता है, और मैंने मेंशन किया था साफ साफ कि सिद्ध मंगलम स्तोत्रम आप अगर गूगल में सर्च करते हैं तो आपको ईजिली मिल जाएगा, not only that any language में मिलेगा, राइट? जिन्होंने बहुत ध्यान से वीडियो सुना है वो जानते हैं। फिर भी मुझे दिखा वीडियो अपलोड होने के तुरंत बाद कि कमेंट सेक्शन में वही क्वेश्चन। मैंने एक और क्वेश्चन जो बहुत फीमेल करते हैं मुझे कि मंथली प्रॉब्लम हो गया तो मैं क्या करूं, तो मैंने वो भी कहा था क्या कर सकती हैं आप, आप पाठ कर सकती हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। फिर भी फ़ोन करके, मैसेज करके, इंस्टा में, व्हाट्सएप में, कमेंट सेक्शन में वही क्वेश्चन। मेरा सवाल ये है कि क्या आप सब वीडियो ध्यान से पार्ट बाय पार्ट नहीं सुनते? क्या आप लोग स्किप करके वीडियो सुनते हैं, या फिर मैं केपेबल नहीं हूँ आप लोगों को समझाने के लिए? कौन सा है प्लीज़ मुझे बताइए। मुझे लगता है कि मैं केपेबल नहीं हूँ, क्योंकि इतनी सरलता से मैंने बताया है वीडियो आप वीडियो में कि क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, फिर भी जहाँ पे आप सभी के सवालों का मैंने जवाब दिया है फिर भी आप लोग सेम क्वेश्चन कर रहे हैं। इसका अर्थ मैं क्या समझूं मेरे साई परिवार, बताइए। किसी ने कमेंट किया कि सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का वीडियो आप हिंदी में बनाइए, तो बताइए एक साल से मैं आ, ये मतलब जितने भी अनुभव सुनाती हूँ, जितने भी मतलब मैंने वीडियो अपलोड किया है, किस लैंग्वेज में किया है, बताइए मेरे साई परिवार।
मतलब मुझे बहुत बुरा लगता है कि मैं इतने एफर्ट्स डाल के आप लोगों के लिए सरलता से वीडियो बनाती हूँ ताकि आप लोगों को समझने में प्रॉब्लम ना हो। जब वीडियो अपलोड करती हूँ तो आप लोग ध्यान से सुनते नहीं और सेम रिपीटेड क्वेश्चन बार बार पूछ रहे हैं। बात इतनी सी है कि इस बाबा की पूजा में कभी भी कोई कॉम्प्लिकेशंस था ही नहीं। बाबा बहुत सरल तरीके से पूजा लेते हैं। Try to accept things as simple as it is. जितना आप कॉम्प्लिकेटेड करेंगे आप कॉम्प्लिकेशंस में ही फंस जाएंगे, पूजा का जो महिमा है ना वो फील नहीं कर पाएंगे। तो जो मेरे साई परिवार के नए सदस्य हैं और जो पुराने सदस्य हैं जो आज इस वीडियो के माध्यम मेरे चैनल को देख रहे हैं, आप सभी के लिए मैं कह रही हूँ, ध्यान से स्क्रीन को देखिए, वीडियो को बिना स्किप किए हुए टोटल वीडियो सुनिए। ये जो ब्लैक थंबनेल में ये जो ब्लैक थंबनेल में लिखा हुआ है रेड में SIDDHA MANGALAM STOTRAM, जहां साईं आपको दत्तात्रेय के अवतार में दिख रहे हैं, ये वाला वीडियो सबसे पहला वीडियो है जहां पे मैंने विधि बहुत सरल तरीके, सरल तरीके से आप सभी को समझाया है। ओके, तो पहले ये वाला वीडियो सुनिए, पहले ये वाला वीडियो सुनिए। मैं थंबनेल में सॉरी मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल रही हूँ। अगर आप लोग बाई चांस डिस्क्रिप्शन से लिंक नहीं ढूंढ सकते तो ये थंबनेल मैं आपको दिखा रही हूँ। प्लेलिस्ट में जाइए, SIDDHA MANGALAM STOTRAM related related videos हैं, वहाँ पे क्लिक कीजिए, ये वाला थंबनेल मिलेगा। पढ़िए, देखिए, सुनिए ध्यान से। अब देखिए नेक्स्ट थंबनेल, ये वाला जो थंबनेल है ये वाला है SIDDHA MANGALAM STOTRAM का डूज एंड डोंट्स क्या है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। ये वाला वीडियो भी मैं डिस्क्रिप्शन पे शेयर कर रही हूँ, लिंक में आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर डिस्क्रिप्शन से आपको वीडियो चेक करना नहीं आता तो SIDDHA MANGALAM STOTRAM का जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे जाइए, क्लिक कीजिए, ये वाला वीडियो भी आपको मिलेगा। ध्यान से ये दो वीडियो आप लोग पहले दो तीन बार करके सुनिए, आई अश्योर यू विधि आपको समझ आ जाएगी, पानी की तरह क्लियर है, कॉम्प्लिकेटेड है ही नहीं। ठीक है मेरे साई परिवार, मुझे मतलब इस बारे में बात करना ही नहीं था, मैंने मैं बहुत दिन से इग्नोर कर रही थी, पर एक मतलब मैं क्या कहूँ, मतलब इतनी इजीली मैं समझा रही हूँ फिर भी आप लोग सेम क्वेश्चन पूछते हैं। इसका अर्थ यही होता है ना कि या फिर मैं केपेबल नहीं हूँ आप सभी को समझाने के लिए, या फिर आप लोग वीडियो स्किप करते हैं, any of the one, right. तो एनीवेज वीडियो को ध्यान से सुनिएगा तो चीज़ें ईजी हो जाएंगी। ओके, तो मैंने ये बात पहले भी बताया है आप सभी को कि इस स्तोत्रम का पाठ सब नहीं कर सकते, जिनके ऊपर गुरु दत्ता की साईं की विशेष कृपा होती है वही पाठ कर सकते हैं। अगर गुरु दत्ता दत्तात्रेय और साईं बाबा की कृपा ना हो तो ये स्तोत्रम को सुनने की भी रुचि आपको नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं। तो ये अनुभव है अर्चना जी का। साल 2020 में वो नेट क्वालिफाई करती हैं। इसके बाद 2022 में मैम ने यूपी गवर्नमेंट का यूपी गवर्नमेंट के एग्ज़ाम के लिए फॉर्म भरी थी। देखते देखते 2024 आ गया, पर एग्ज़ाम का डेट तब तक नहीं आया। मैम गवर्नमेंट जॉब में इंटरेस्टेड थी, इसलिए पेशेंटली वेट कर रही थी कि अब आएगा डेट, अब पता चलेगा डेट। और गवर्नमेंट जॉब में मैम इंटरेस्टेड थी, इसीलिए वो ना प्राइवेट जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर रही थी। पर दिन दिन बीतता गया और वो बहुत स्ट्रेस रहने लगी। इसके बाद मैम सोचने लगी कि कोई temporary job लग जाए ताकि वो अपना खर्च निकाल सके और साथ ही साथ अपनी तैयारी वो कर रही थी, मतलब गवर्नमेंट जॉब के लिए जो एग्ज़ाम होता है उसकी तैयारी। पर वो बहुत होपलेस फील कर आ, कर रही थी, ठीक है, कि कहाँ अप्लाई करेंगी, क्या करेंगी आगे, क्योंकि कोई वैकेंसी भी नहीं है। ओके, अब देखिए थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि जिनके ऊपर गुरु दत्ता साईं बाबा की विशेष कृपा होती है वही इस स्तोत्रम का पाठ कर सकते हैं, इस स्तोत्रम के बारे में जान पाते हैं। मैम बताती है कि वो हमारे चैनल को फॉलो नहीं करती और इस चैनल से कोई वीडियो नहीं देखती, पर जब वो इस स्ट्रेसफुल सिचुएशन से गुजर रही थी उसी बीच यूट्यूब खोलते उनको Siddha Mangalam Stotram का वीडियो सबसे पहला मिला, सबसे पहले मिला। तो इसको ही कहते हैं ना डिवाइन टाइमिंग। तो मैम वीडियो को बहुत ध्यान से सुनती है, ठीक है। तब मैंने डूज एंड डोंट्स वाला वीडियो भी अपलोड नहीं किया था, वो जो ब्लैक थंबनेल आपको दिखाया ना वही वाला वीडियो मैम फॉलो कर रही थी, ठीक है। तो वो वाला वीडियो मैम देखती हैं और अगले ही दिन यानी ट्वेंटियथ फेब को, यानी ट्यूसडे था वो वाला दिन, उसी दिन वो चालीस दिन का संकल्प लेती हैं और तीस मार्च उनका फोर्टी दिन चालीस दिन का व्रत ख़त्म होता है। क्लियर? मतलब बीस तारीख, बीस फरवरी जो कि मंगलवार था, वो शुरू करती है Siddha Mangalam Stotram चालीस दिन का व्रत का संकल्प लेकर, और तीस मार्च उनका चालीस दिन का व्रत ख़त्म होता है। मैम बताती है कि पता नहीं इस चालीस दिन में क्या जादू हुआ, मैम यूपी की है, इनका रुड़की उत्तराखंड में असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट में सिलेक्शन हो गया, जो ये सपने में भी नहीं सोच सकती थी। और फर्स्ट अप्रैल ज्वाइनिंग, मतलब Siddha Mangalam Stotram का व्रत चालीस दिन का होता है और फोर्टी सेकेंड डे में इनका ज्वाइनिंग हो गया। मैम बताती हैं कि वो साईं से temporary job मांग रही थी कि जब तक मेरा गवर्नमेंट में सिलेक्शन नहीं हो जाता मुझे एक temporary job दिला दो साईं। पर यहाँ ने यहाँ पे बाबा ने गुरु दत्ता के आशीर्वाद से Siddha Mangalam Stotram का चमत्कार देखिए कैसा कि इनको एक permanent job मिल गया, ठीक है, जो कि इनका सपना था। और वो बताती है कि संकल्प की ऐसी शक्ति है कि वो जो भी बोलकर संकल्प की थी ना वही पूरा हो गया। तो सिद्ध मंगलम चत, आ, क्या कहते हैं, सिद्ध मंगलम स्तोत्रम इतना ही पावरफुल है, इतना ही चमत्कारी है। तो रिक्वेस्ट करूंगी सभी से जो मेरे साई परिवार के पुराने सदस्य हैं और जो आज इस चैनल से जुड़े हैं, जो थंबनेल मैंने आपको दिखाया, दो थंबनेल, मैं लिंक भी डाल रही हूँ डिस्क्रिप्शन पे, प्लीज़ वो दो वीडियो ध्यान से सुनिए, ओके। अगर आप ध्यान से सुनकर फॉलो करते हैं, स्तोत्रम को पाठ करते हैं, तो देखना आप सभी की मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होगी। तो आज के लिए इतना ही। जय साई राम।